अपने हम टैक्सी स्टैंड से तकरीबन चार पाँच किलोमीटर की ट्रैकिंग करके हम यहाँ पहुँचे हैं। बहुत कम ही लोग यहाँ पर आते हैं। इसका कारण क्या है कि गर्मी के टाइम में यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा गर्मी होती है और अक्टूबर के बाद ये रास्ता जो होता है ना वो बंद कर देते हैं। तो यहाँ पर स्नो तकरीबन दस दस बारह बारह फुट जो होती है स्नो होती है। तो ये जो जो एरिया है ये बिल्कुल बंद कर देते हैं। तो अगर आपने कभी यहाँ आना हो ना तो सबसे अच्छा जो आपको मौसम मिलेगा वो मिलेगा आपको अक्टूबर एंड नवंबर के हाफ़ बिटवीन तक। इसके बाद या इसके पहले आने का फ़ायदा कुछ नहीं है, क्योंकि ये जो पॉइंट्स होते हैं ये सारे बंद हो जाते हैं। और <laughs> ये आप व्यू देखिए आप मेरे पीछे, बहुत ही शानदार व्यू है। मतलब कि मैंने खुद कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि हमें ये चीज़ देखने मिलेगी। और हम भी अभी अक्टूबर के महीने में आए हुए हैं। मैं और मेरे दो फ्रेंड्स जो यहाँ पे हैं, सामने बैठे हैं, केवल हम ही यहाँ पर मौजूद हैं और दूर दूर तक यहाँ पर कोई नहीं है। और <laughs> थोड़ा ऑक्सीजन लेवल होने के कम होने की वजह से थोड़े से सांस भी हमें चढ़ रही है। ये आप देखो पीछे सारा व्यू पॉइंट। चाहते तो हमें अभी आगे और, लेकिन दो तीन हमारे जो फ्रेंड है वो पीछे नीचे रह गए, वो यहाँ तक आ नहीं पाए। तो अभी हमने उनको भी देखना है। और यहाँ पर एक तो जो नेटवर्क ना होने के कारण एक दूसरे से कांटेक्ट करना मुश्किल है, तो हमने टाइमिंग दी हुई है कि हमने दो घंटे के अंदर वहाँ पहुँचना है। तो अभी हम वहाँ से वापसी करेंगे।